ड्रग्स और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यानी कि U N O D C ने हाल ही में विश्व वन्यजीव अपराध report World Wildlife Crime Report दो हज़ार चौबीस का तीसरा संस्करण जारी किया है। इसमें वर्ष दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक अवैध वन्यजीव व्यापार का व्यापक विश्लेषण प्रस्तुत किया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज़्यादा गैर कानूनी व्यापार गैंडों का होता है, दूसरे स्थान पर पेंगोलिन है और तीसरे स्थान पर हाथी है। पेड़ों में सर्वाधिक देवदार के पेड़ का गैर कानूनी व्यापार होता है। यह डेटा दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार इक्कीस के बीच का है। ये प्रजातियां सी I T E S यानी कि साइट्स में दर्ज हैं, यानी कि इन जीवों का व्यापार नहीं हो सकता है। साइट्स का फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछा जाता है, इसका फुल फॉर्म नोट करें, Convention on International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora. देखो फ्रेंड्स, साइट्स में कुल मिला के एक सौ चौरासी देश शामिल हैं और इसे तीन मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर को साइन किया गया था। ये प्रभावी है एक जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर से। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। गैंडे के सींग अवैध पशु व्यापार में इसकी हिस्सेदारी सबसे अधिक, यानी कि सबसे अधिक जो अवैध व्यापार होता है वो गैंडे के सींग का होता है, यह उनतीस प्रतिशत है। इसके बाद पेंगोलिन के स्केल यानी कि उनकी जो चमड़ी होती है, सल्क होता है, उसका अट्ठाईस प्रतिशत है और हाथी दांत पंद्रह प्रतिशत का स्थान है, यानी कि तीसरे स्थान पर हाथी दांत का अवैध व्यापार किया जाता है। गैंडा ये जंतु में आएगा और देवदार पादप में आएगा। तो ध्यान दीजिएगा कि गैंडा और देवदार वर्ष दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार इक्कीस के बीच वैश्विक रूप से अवैध वन्यजीव व्यापार के चलते सर्वाधिक प्रभावित हुए हैं। अवैध रूप से व्यापार की जाने वाली अन्य जंतु प्रजातियां हैं ईल मछली, मगरमच्छ, तोते और काकाटू। काकाटू भी तोते की एक प्रजाति जैसा ही है। मांसाहारी जानवरों कछुए, सांप और समुद्री घोड़े। अवैध रूप से जिन पौधों का व्यापार किया जाता है तो देवदार और महोगनी, साथ ही साथ होली ट्री की जो लकड़ियाँ होती हैं, गुआकम जैसे जो अन्य स्पीसीज हैं, इनको मिलाकर सैंतालीस प्रतिशत की हिस्सेदारी होती है। और इसी के साथ पैंतीस प्रतिशत हिस्सेदारी शीशम तथा तेरह प्रतिशत हिस्सेदारी अगरवुड और अन्य मॉडल्स की रहती है। गैंडे की विश्व में पांच प्रजातियां पाई जाती हैं, आपको पता ही है, व्हाइट राइनोज, ब्लैक राइनोज, एक सींग वाला राइनोज, जावा राइनो और सुमात्रन राइनो। आपको याद होगा कि विश्व गैंडा दिवस प्रतिवर्ष बाईस सितंबर को होता है, जो कि एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है। दशकों से अवैध शिकार होने और रिहाइश में कमी होने के कारण गैंडों की संख्या तेजी से घट रही है। सेड्रस देवदार पश्चिमी हिमालय में पाई जाने वाली शंकुधारी वृक्ष की एक प्रजाति है और इसका भी अवैध व्यापार खूब हुआ है।
ड्रग्स और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यानी कि U N O D C, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह आतंकवाद पर यूनाइटेड नेशन के नेतृत्व कार्यक्रम को लागू करने के लिए जिम्मेदार होने के अलावा अवैध दवाओं और अंतर्राष्ट्रीय अपराध के खिलाफ लड़ाई में नेतृत्व प्रदान करता है। इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ सत्तानवे में। मुख्यालय इसका मिलेगा वियना, ऑस्ट्रिया में। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करेंगे एक सवाल के बारे में। इसका उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोगों को लिखना है। बताइए कि संयुक्त राष्ट्र की विश्व वन्यजीव अपराध रिपोर्ट दो हज़ार चौबीस के अनुसार सर्वाधिक व्यापारिक वन्यजीव प्रजाति कौन सी है? गैंडा, भालू, चीता और हाथी में से अपना उत्तर चुनिए। नीचे कमेंट बॉक्स ओपन है, उसमें कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद। पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। धन्यवाद।